शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें कि अगाड़ों की खड़ी नहीं करता उसे तोड़ादा है कि यह कि यह तो होना ही था सर जी आइडिया दू आशा जी की कुरसी ही सकती है पस आप चुनना अबाई को बड़े साहब के दिल में फिट कर दीजिए फिर हर सालेवाद लिए जाईए पिए जाईए अपनी बहाए जाईए या बे शान पान जान तेरी पास में दम तो है नासल आशा जी कहीए जी वह कान है आप क्या काम है अधे नमेड़ मेरे पती बहुत दिनों से ला पता है क्या नाम है तुमारे प्ती का शंकल-सकसे ना क्या कि मैं तुम्हारे पती को पहचानूंगी कैसे यह मेरे पती की फोटो है तुम यह तस्वीर मेरे पास रहने दो मैं तुम्हारे पती को ढूना जी बहुत अच्छा पुद्धे की आला वसके का अब तुम्हावरा तो सुना होगा थूकने वाले को थूक कर चाटना भी पड़ता है उसकी नौबत नहीं आएगी कच्छरे के टिपे इसका हमसाया हमेशा इसके साथ होता है पखड़ लो इसे जय माता देश हाएँ है है हाँ है हाँ अ वोलियों से इसका पेट नीवरेगा इसका पेट भरेगा लातों से इस देल का मरीज है इसे नी बताईगा इसे तो अदालत वाली ग्लूकोज चाहिए फिर बताउंगा तुझी अगर बताएगा नहीं तो हलक में हाथ डालकर जबार खीच लोगा तैरे खुझाए तरह पीट रहा हूं यह शरीफ आद्मी तो फिर यह बता कि इसके पास मीना कैसे पहुंचे ही मुझे क्या मालूम हो तुम्हें तो शायद यह बीनी मालूम होगा कि कल तुम्हें शरीफ आद्मी के साथ शराप पी रहे थे और तुम्हें तो शायद यह भी नहीं मालूम होगा कि इस शरीफ आद्मी को बचाने के लिए ड्रक्स की जगे ग्लुकोज के पैकेज किसने रखे थे तुम्हें क्या पुलिस डिपार्टमेंट के सारे थानों के तवों को रोटियां सेखने का ठेक अले रखाया है शट अब को इसे कौन बचाता है मीना की गवाही से जेल की चक्की पिस्वाईगी कि इस्पेक्टर आशा क्या यही है तुम्हारे काम करने का तरीका बताओ कौन है इसकी मौत का समयधार यह सवाल आप उनसे पूछिए जिनकी शिकायत पर आपने मुझे यहां बुलाया है तुम्हार बॉस हूं और तुम्हें कहीं भी कभी भी हकीकत जानने के लिए पुला सकता हूं हकीकत तो यह है कि मीना चश्मदीब कवा थी मुझरिमों ने उसे अपने रास्ते से हटा दिया और आप मुझे मीना के मर्दर चार्ड में फंसाने की कोशिश करें मैं क्या कर रहा हूं यह म कानून मुझरिमों के हाथों एक खिलोना बनकर नहीं रह गया होता पुलीस डिपार्टमेंट के इजद लोगों के नजर में इतनी नहीं किरती आप डिपार्टमेंट का इतना ख्याल होता दो मुझे नीचा दिखाने के लिए यह उस दिन मंत्री अच्वनी कुमार जी के प प्रक्टर माने और तुम होगी इनकी एसिस्टेंट माने जैसे घटी आफसर के आउर्डर पर काम करने से तो इस्तिफात देना अच्छा है कि अच्छा के सब्सक्राइब कर दिया किसे कहते हैं वफादार पती की वफादार पत्मी है अगर तुमने आशा के खिलाफ एक लफ भी बोला तो मैं तुम्हारा मुझ तो क्यों शरा हमें नीचा दिखाने के लिए आप इस घटी आफसर की तरमदारी कर रहे हैं मैं चा रही हूँ लेकिन ये मत भूलिये की शेदनी जब खाइल होती है तो और भी खतरनाक हो जाती है मैं आप लोगों कर जीना हराम कर दूंगी आप यही समझाने आये हैं कि मेरी बहु अपना इस्तिफा वापस ले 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 जी हाँ तो आप पहले के मिस्तर सिंग को जाकर समझाइए कि बहु बेटियों के साथ कैसा सुलुक किया जाता है आपको शयद पता नहीं आपके भाई श्री राजकुमार ने आपके नाम का नाजायस फाइदा उठा को किसी राजग्रूप नाम की बोगस कंपनी का चकर चला रखा है देश में आतंक और अध्यशार के आंधी फैला रखी है आपके चेलीफोन्स और कॉंप्यूटर का इस्तिमाल करके स्मगलिंग की जा रही है आज इंसान इतना गिर गया है कि मेरा भाई आस्तीन का सांब बनकर मुझे डस लेना चाहता है और उसका फ़न कुचलने के लिए अमर और आशा की जरूरत पड़ेगी अगर यह दुनिया बुरे लोगों से भरी पड़ी है तो उन्हें खत्म करने के लिए अच्छे लोग चाहिए यह दोनों मेरे बाजू है और हां आशा तुम्हें किसी के दबाव में नहीं आना है तुम कल से डूटी चांद करोगी मैं तुम्हारे साथ हूँ नमस्कार करता है इसका भाई है विश्वमित्रा और वह आशा भी किसी मेंका से कम नहीं है मैं तुम लोगों का इस अपना कभी पूरा नहीं होने दूँगा अधारो मैं अभी हाई कमांड के पास चाकर तुम सब के ना वरण जारी करोता हूँ नहीं नहीं सुनिये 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 भाईजी हमारी बिल्ली और हमीशे म्याओं की पल्टिस खेल गई वाँ मंत्री भाई साब तो धंकी दे गए कि अधिन नहीं है तुम्हारे पास उसने जैचंग को छुडवा लिया मिना का कटल करवा दिया तुम्हें पर मजबूर होना पड़ा अपने भाई को बं से उड़ाया उसमें तुम लोगों को उसकी ताकत का अंदाजा नहीं है उस बेडिये के खिलाफ इतने सुबूत इकठा करो इतने सबूत ढूंडो कि वह मौत के कुए से बाहर न निकल पाए तू क्या सोच रहा हूं शिरीमति आशा वर्मा वाँ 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 नेता बनकर उद्गाटन करने का शौक भी पैदा हो गया है हां लगता है मंत्री बनने का सपना देख रही हो मैं अपनी मा बेहनों का सपना पूरा कर रही हूं जिस पर आपको जलन हो रही है जलन दो तुम्हें अब यह जानकर होगी कि चंदे से बनी महीला आश्रम की इस बिल्डिंग पर राज कुमार साहब का कव्जा हो चुका है तुम्हारे चहीते मंत्री अश्वनी कुमार जी अब इस दुनिया में नहीं है मैं जाहूं तो तुम्हारी इस हरकत पर तुम्हें जेल की चक्की पिस्वा सकता हूं कराओ मेधाजी, कि नासों पर दले क्यों हो घाए मुनाया धश्मा ने जाएसे मुनावफ हमेरा धश्मा ने जाएसे मुनावफ आश्रम की बिल्डिंग को लेकर इतना बड़ा हंगामा हो रहा है आप यहां चुपचा बैठी जब तक आप मेरी बात नहीं मानेंगे मैं यहां से नहीं हटूंगी नहीं हटूंगी मैं बेशारा ओर्तों के साथ नाइंचाती नहीं होने दूंगी मैं फुली सौफी सजी नहीं एक और दी हूँ और उर्तों पर होते जल्म नहीं देख सकती समझे हमारे घर के बाहर इतना बड़ा पाल्टिस हो गया और हमें पता तक नहीं आपको पता चलेगा लेकिन ऐसे नहीं इस भ्रश्राशार का भांडा फोड प्रेस को बुला के हम करेंगे हम समझे आप मुझे माप कर दो बच्चों मुझे माप कर दो यह क्या कर रहां जनता की सेवा करना ही हमारा धर्म है सुभित्रा देवी जी आप चाहिए अब उस प्लॉट की तरफ को आँख उठाकर भी देखेगा उसकी आखें निकाल लूगा आप जाहिए निम्रक्राइए अरे तेरा पहुंचे स्याथ खड़ी खाट पे कुछ दिया होगा तुस्से क्या गरूरत थी तुझे उस अमर और आशा के सामने जुखने की वो दोनों तो हमारे राज घूप के पीछे हाथ धोकर पड़े हैं उनकी तो मैं ऐसी खाट खड़ी करूंगा के सालों को इस थरत क्विश्ट कि अधिए बाद हो गया अरे पीलो साहिब ये शराब भी तुमारी और मैं भी तुमारी अधियो अरे तुदर भी आ गया हवाला छोड़ को ठोड़ को अरे जा जा ये मुह और मसूर की डाल बड़े साब को बोल को इस बार बड़े जेल भेज़ दूगी अधिया जोरू को अपने घर में बिटा को मेरे उपर रोब जारता है मैं उसको लेने आयो और लेकर जाओंगा अरे तो मैं तेरी को काट कर रख दूगा अधिया अधिया आधिया तुन्ना की बेवफाय में थुदा सा नशा किया तो मेरे को जेल बेच्टाइं दुनिया में बुरा लोगा क्या-क्या खुरापता करता है मेरे को मालूम नहीं क्या बेजो बेजो मेरे को जेल बेजो फिर भी मैं बोलता ही प्रशा ने पुरे इलाके में नाकवदी कर रखी है अजेसी कुछ नहीं कर सकते क्योंकि आशा के साथ है आपको प्रटाइगा ऐसा 25 लाग का तोफा उसे खेज़ दो देखते हैं उसकी इमानदारी की खाट कैसे खड़ी नहीं है यह तो होना ही था सर्जी पैसा जिंदगी की शान है आन है जान है लेकिन यह तो बताइए इन पैसों से किसकी बढ़ने वाली है क्या शान आन जान मैडम यह क्या है पूरे 35 लाग का सोफा कोई आपके लिए छोड़ गया है उसकोई का नाम पता ठीकाना आप आम खाईए ना पेड़ाम गिन लेंगे घर आई लक्षी को ठुकराना आप शकुन होता है अच्छा और क्या आप शकुन होते हैं समझदार के लिए तो इस्टारा ही कापी होता है अच्छा नहीं क्या मैडम सर फरोशी की तमना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजुए का दिल में है अच्छा आप तो पुलिस की शान है आन है जान है सर इस प्रेक्टर आशा ने हमेरे पांच ट्रक पकड़ लिये जिसमें करोनों की चांदी है और वो किसी भी कीमत पर छोड़ने के लिए तयार नहीं अच्छा प्रेक्टर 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 नहीं अच्छा प्रेक्टर नहीं तुम्हें कुछ हुआ तो नहीं न तुम्हें मेरी फिक्र है अगर इस बात की परवा नहीं के इस जंग में तुम्हारी जान भी जा सकती है अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो सनी का क्या होता मां क्या होता मेरा क्या होता तुम्हारे प्यार की ताकत जो मेरे साथ है, उझे कुछ नहीं होगा, अब अंस्तो, मुश्कुराओना प्लीज, प्लीज, अमर, अमर,